हेलो बच्चों, कैसे हैं? आज हम एक नई यूनिट शुरू करते हैं जिसका नाम है यूक्लिड की ज्यामिति का परिचय, यानी कि Introduction to Euclid geometry. देखो बच्चों, ज्योमेट्री का जो शब्द का अर्थ है वो दो शब्दों से मिलकर बना है। जियो का मतलब है भूमि यानी अर्थ, और मैट्री का मतलब है उसका मेजरमेंट, यानी भूमि का या पृथ्वी का मापन करना ही ज्योमेट्री कहलाता है। तो अब हम इस ज्योमेट्री में बहुत सारी चीज़ें पढ़ते हैं। आपसे पूछ लें हम कि सबसे पहले पॉइंट क्या है, कि जो पॉइंट है यानी बिंदु, जैसे बिंदु के बारे में बात करते हैं तो हम कहते हैं प्लेन हो, सरफेस हो, तो जो समतल है उस पर कोई मार्क कर दें। मान लिया ये मैं छोटा सा मार्क कर दिया, ये भी बिंदु है। अगर हमने इसको बड़ा मार्क कर दिया, यानी कि पेंसिल अगर बहुत बारीक है तो उसकी जो नोक से बनी आकृति है वो बिंदु कहलाएगी। अगर हम उससे बड़ी और मान लीजिए मार्कर है, उससे इतना बड़ा पॉइंट बन गया, या हमने कोई चीज़ किसी इसमें डुबोई और वो लिक्विड ज़्यादा थी तो वो ज़्यादा बड़ा पॉइंट बन गया। तो इस तरीके से वो शेप अलग अलग हो सकती है। तो कागज़ पर बना सूक्ष्म चिन्ह बिंदु कहलाता है। अब इस बिंदु की हम आपसे पूछ रहे हैं कि लंबाई कितनी है, चौड़ाई कितनी है, तो ये निश्चित नहीं होती। मान लीजिए हम ये भी बिंदु बता रहे हैं, ये बिंदु बता रहे हैं, ऐसे बिंदु बता रहे हैं, और बहुत छोटा सा भी हो सकता है। अगर मान लीजिए इससे भी छोटा बना दिया जाए और छोटा, तो वो भी बिंदु होगा। लेकिन हम ये कहते हैं कि इसकी कोई भी निश्चित आकृति नहीं होगी, ना इसकी लंबाई निश्चित होगी, ना इसकी चौड़ाई निश्चित होगी। हम आपसे पूछने कि रेखा क्या है, क्योंकि ज्योमेट्री जब आप जैसे जैसे आगे पढ़ते चले जाओगे तो वहां हमें इनकी जरूरत पड़ेगी। जैसे हम लाइन की बात करते हैं कि अगर हम कह रहे हैं कि ये बहुत सारे बिंदु हैं, कुछ बिंदु नीचे भी हो सकते हैं, ऊपर भी हो सकते हैं। अगर हम इन बिखरे हुए बिंदुओं को मिलाते हुए आगे बढ़ते चले जाएं तो हम देखते हैं कि ये सब एक ही रेखा पर स्थित हो जाते हैं। कुछ बिंदु इससे ऊपर आ जाते हैं, कुछ इसके नीचे आ जाते हैं, तो उन्हें हम छोड़ देते हैं। तो जितने बिंदु से मिलती हुई एक रेखा चली जाती है, या जिस सारे बिंदु जिस पर निश्चित हो जाते हैं, अगर हम इसको देखें तो ये दोनों दिशाओं में चल सकती है, लेफ्ट में भी और राइट में भी। अगर हम इसे निश्चित कर दें कि भाई ये यहाँ से ए है, यहाँ तक ये बी है, और ये इधर बी से भी एक्सटेंड हो रही है, इधर ए से भी एक्सटेंड हो रही है, तो कहलाती है लाइन या रेखा। इसका हम दोनों दिशा में विस्तार कर सकते हैं अनंत तक। ये ध्यान रखें कि जब आगे हम चैप्टर पढ़ेंगे रेखा तथा कोण, तो उसमें इसके बारे में विशेष रूप से बताया जाएगा और ज़्यादा बताया जाएगा। तो यहाँ हम केवल इतना ध्यान रखें कि भाई ए और बी ये दो सिरे हैं, इन दोनों सिरों के पर हम इसे किसी भी दिशा में कितना भी बढ़ा सकते हैं, अर्थात दोनों दिशाओं में भी हम रेखा को बढ़ा सकते हैं।
अगर आप एक बात देखें कि हम ये कहते हैं भाई यहाँ हमने एक बिंदु पी और ले लिया और ये कह दिया कि ए बी रेखा के दो हिस्से कर दिए हमने और दोनों हिस्से बराबर हैं, तो ये जो दो पार्ट हमने करे ये अलग अलग भी आपस में बराबर हैं। अगर इन दोनों जोड़ दें तो फिर ये रेखा ए बी बन जाती है। अगर हम इन दोनों रेखाओं को जो दो पार्ट करें हमने ए पी और पी बी, इन्हें हम एक दूसरे को ऊपर रखें और मेजरमेंट करें तो ये एक दूसरे के समपाती होंगे, एक दूसरे को कवर कर देते हैं, दोनों एक दूसरे के बराबर होते हैं। ऐसी आता प्लेन यानी समतल, तो चिकनी दीवार की सतह, आप देखते हैं कोई दीवार है उसकी सतह चिकनी हो, या किसी कागज का कोई पेज हो हमारे पास उसकी जो सतह है, तो ये सब हमारे प्लेन है, सरफेस कहलाते हैं। बच्चों अब यूक्लिड ने जो मेजरमेंट कराए, जो उसने बात बताई, तो उसने कहा था कि वे वस्तु एक ही वस्तु के बराबर हों तो वे एक दूसरे के बराबर होती हैं। मान लीजिए ये हमारे पास एक मार्कर है, हमने कहा कि ये एक किसी वस्तु के बराबर है। मान लीजिए हमने कहा कि भाई एक ये कोई मेजरमेंट है हमारे पास, हम फर्स्ट वस्तु लाए, ये तो ए बी थी, ये फाइनल लेंथ है, हमने ये मार्कर लिया और ये कहा कि इसकी लेंथ इसके बराबर है, और जब इसकी लेंथ उस लेंथ के बराबर थी तो आप दूसरी चीज़ ले आए, उसने भी कहा कि भाई नाप के देखा वो भी इसके बराबर है। तो जब हम दोनों चीज़ को अलग अलग देखते हैं कि वो एक किसी वस्तु के बराबर है, तो अगर हम इन दोनों वस्तुओं को एक साथ लाएं और आपस में रखें, जैसे पहले पहली वस्तु लाए फिर दूसरी वस्तु भी लाए, मान लिया एक डस्टर ले आए या कोई और सामान ले लें, मान लिया ये लिया कवर, तो दोनों को हमने देखा कि भाई ये भी इसकी लेंथ के बराबर था और ये भी इसकी लेंथ के बराबर था, तो ये दोनों भी आपस में एक दूसरे के बराबर होंगे। अगर आप देखें कि दो पार्ट बराबर हैं, अगर उन बराबर पार्टों को आपस में जोड़ दिया जाए तो उनका पूर्ण भी बराबर हो जाता है। तो अब हमने कहा कि दो पार्ट बराबर हैं, फिर पहला पार्ट था दूसरा पार्ट था, दोनों को जोड़ दें तो वो भी एक पूर्ण बन जाता है। मान लिया कोई चीज़ थी कि भाई आपने एक चपाती ली, उसको फोल्ड करके दो पार्ट में तोड़ दिया, दोनों पार्ट आपस में बराबर थे, अब आपने दोनों को मिला दिया तो वो पूर्ण बन जाता है। यदि बराबर को बराबर में घटा दिया जाए या जोड़ दिया जाए तो वो भी बराबर हो जाते हैं। तो इस तरीके से कुछ सिद्धांत इन्होंने बताए थे जिन्हें हम कहते हैं कि पोस्टुलेट या अभिगृहीत। तो पूर्ण वस्तुएं अपने भाग से ही बनती हैं। अगर मान लिया कि आप कहते हैं कि भाई कुछ पार्ट्स हैं, मान लिया एक सर्किल हमने बनाना है, इसके चार पार्ट हैं, तो आपने कहा इन चारों पार्टों को अलग अलग दे रखा था, एक दूसरा पार्ट ऐसे बना रखा था। तो इस तरीके से पार्ट है, जब हम इन दोनों पार्टों को जोड़ेंगे तो ये आधा पार्ट बन जाएगा, और ऐसे ही जो बचे हुए पार्ट है उनको जोड़ेंगे तो ये बन जाएगा, फिर दोनों को आपस में जोड़ देंगे तो ये इस तरीके से पूर्ण बन जाता है। तो वे वस्तुएँ जो एक ही वस्तु को दुगनी से एक दूसरे के बराबर होती हैं। अगर मान लीजिए हमने कहा कि भाई ये इसका दुगना है, मान लीजिए ये पार्ट है, इसका दुगना ये यहाँ से यहाँ तक है ये, तो इस पार्ट का ये दुगना है, तो इसका मतलब क्या है कि ये दोनों पार्ट भी अलग-अलग आपस में बराबर होंगे, क्योंकि जब बराबर में ही कोई बराबर पार्ट जोड़ेंगे तभी उसका वो दुगना बनेगा, या बराबर हिस्से को दो हिस्सों में काटेंगे तो दोनों हिस्से आपस में बराबर होंगे। तो वे वस्तुएँ जो एक ही वस्तु को अपने एक दूसरे के बराबर बताती हैं कि भाई इसका मतलब क्या है कि जब ये इस पार्ट का दुगना हुआ तो ये इसका मतलब क्या है कि दोनों पार्ट भी आपस में बराबर हुए। क्यों? क्योंकि हमने इन दोनों पार्टों को जोड़ने के बाद ही ये पार्ट बनाया था, तो इसका मतलब क्या था कि दोनों पार्ट आपस में अलग-अलग बराबर थे। अब इसके बाद यूक्लिड ने कुछ बातें बताई। उसने कहा कि भाई यदि किसी रेखा के एक बिंदु से दूसरे अन्य बिंदु तक रेखा खींचते हैं, देखिए कैसे कि भाई एक रेखा का एक बिंदु हमने लिया, ये बिंदु लिया और दूसरा बिंदु यहां ले लिया, तो यहां से यहां तक हमने एक रेखा खींच दी। अगर हम रेखा खींचते जा रहे हैं, या हम ये कहते हैं कि एक बिंदु से होकर जाने वाली रेखाओं की संख्या कितनी होगी। अगर मान लिया एक बिंदु हमने यहाँ लिया, इससे एक रेखा चली गई, दूसरा कह रहा जी मैं तो ये खींच दी थी, तीसरा कह रहा जी मैं तो ये खींच दी, तो आप देखते हैं कि एक बिंदु से अनेक रेखाएँ खींच सकते हो। तो ये जो आपका बिंदु है, ये इससे जाने वाली रेखाओं की संख्या अनेक हो सकती है। एक रेखा को दोनों ओर से अनंत तक आगे बढ़ाया जा सकता है। जो हमने रेखा में बताया था आपको कि रेखा हमने ली थी और हमने कहा कि इसको अगर आगे और बढ़ाया जाए कि ए पॉइंट यहाँ से नहीं यहाँ से बना दिया जाए और इसको और आगे बढ़ा दिया जाए, बी पॉइंट यहाँ ले दिया जाए और इसको और आगे बढ़ा दिया जाए, तो इस प्रकार हम और आगे तक जा सकते हैं, इसको और आगे तक ले जा सकते हैं। तो इसके अंदर जो पोस्टुलेट्स हैं, जो इसकी अभिधारणाएं हैं, तो उसमें क्या कि अगर एक रेखा के दो सिरे हैं तो जब दो सिरे को हम देखते हैं तो दोनों सिरों को हम अनंत तक आगे बढ़ा सकते हैं। इसके बाद इन्होंने कहा तीसरी कंडीशन में कि अगर आपके पास कोई त्रिज्या ली आपने और उस त्रिज्या से केवल एक वृत्त खींच सकते हो। मान लिया आपने कहा कि हमने दो सेंटीमीटर त्रिज्या ली कंपास में और उससे एक सर्किल बना दिया, एक वृत्त बना दिया, तो इसके केंद्र से यहाँ तक की दूरी दो सेंटीमीटर है। तो अगर आप कहते हो जी मैं दूसरा सर्किल बनाऊंगा, तो आपका केंद्र कुछ भी हो सकता है। वहां ओ ए था, आपने कह दिया मैं तो ओ डैश बी लिखा जी, और दो सेंटीमीटर त्रिज्या का ही बनाया है कि ओ डैश उसका केंद्र बता दिया और बी से तक जो उसकी दूरी है ओ डैश से बी तक की दूरी वो आपकी वृत्त की त्रिज्या हो गई। तो हम ये कहेंगे दोनों वृत्त साइज में एक दूसरे के बिल्कुल बराबर होंगे, यानी ये एक दूसरे को ओवरलैप करेंगे अगर ढक दें। जैसा आप देखते हैं कि भाई पीस काटते चले जाते हो सर्कुलर फॉर्म में, तो ये बिल्कुल सेम साइज के हैं क्योंकि दोनों की त्रिज्याएं समान है, तो इसलिए कैसे होंगे, समपाती होंगे। अगर त्रिज्याएं अलग अलग कर दें, कह दें कि भाई केंद्र तो और रहेगा लेकिन एक की त्रिज्या दो सेंटीमीटर होगी, दूसरे की त्रिज्या तीन सेंटीमीटर होगी, तो इनके साइजों में डिफरेंस होगा। अगर आपसे कह दिया जाए कि एक त्रिभुज बना दीजिए और ये इस त्रिभुज की दोनों भुजाओं के बीच में नब्बे डिग्री का कोण है और दूसरे बच्चे ने बना दिया, तो अब हम ये देख रहे हैं कि दोनों भुजाओं के बीच में नब्बे डिग्री का कोण उसने भी लिया, दूसरे बच्चे ने भी दूसरा नब्बे डिग्री का कोण लिया। तो ये जो त्रिभुज बना ए बी सी और ये बना पी क्यू आर, ए को सी से ज्वाइन कर दिया और पी को आर से ज्वाइन कर दिया, तो आप ये देखेंगे कि दो त्रिभुज बने हैं, दोनों त्रिभुज कैसे हैं, समकोण है। तो त्रिभुज की परिभाषा से हम देखेंगे कि समकोण त्रिभुज है लेकिन साइज में बराबर नहीं है। तो ये आपकी प्रॉपर्टी बन जाती है कि अगर दो संलग्न भुजाओं के बीच में नब्बे डिग्री का कोण हो तो उससे बना जो त्रिभुज होगा वो समकोण त्रिभुज कहलाएगा। तो ये स्थिति आपकी आ जाती है। और अगर आप ये देखें कि दो रेखाएं हैं, ये इसका पांचवा पोस्टुलेट है कि जो अभिधारणा पांचवी है उसमें अगर आपकी दो रेखाएं हैं, अगर इन्हें एक तिर्यक रेखा काट दें और हम ये कहते हैं कि इसके एक तरफ, देखिए ये अभी समांतर रेखा नहीं है, हम समांतर रेखा नहीं कह रहे इनको, अगर थोड़ा सा चेंज कर दें इसको, हम ही हम इसको इस तरीके से बना दें तो हम ये देख रहे हैं कि ये दो कोण बन रहे हैं, एक कोण यहां बन रहा है, एक कोण यहां बन रहा है, ये वन नंबर पर, ये टू नंबर पर, ये ए बी है ये पी क्यू है, ये ट्रांसवर्सल है, इसकी तिर्यक रेखा है। तो हम ये देख रहे हैं कि ये दोनों कोण जो दिए गए हैं, अगर हम इन दोनों कोणों को अलग-अलग नाप दें और नापने के बाद इनका योग करें, इन दोनों कोणों को नापने के बाद इनका योग करें, तो ये टोटल जो होगा वो 180 से क्या होगा, बराबर ना होकर उससे कम आएगा। अगर इन दोनों कोणों का योग 180 से कम है तो हम ये देख रहे हैं कि दूसरी साइड जो बनेंगे कोण, इधर इन दोनों कोणों का योग 180 से अधिक होगा, क्योंकि आपको पता है कि अगर एक रेखा है तो उसके अगर इधर 90 है तो इधर भी 90 होगा, क्योंकि ये एक सीधी रेखा है, सरल रेखा है, तो ये कोण बनता है आपका ऋजु कोण, स्ट्रेट एंगल। अगर आपने कह दिया हमने तो इसको ऐसे कट कर लिया, कोई बात नहीं, इधर मान लीजिए 60 का है तो इधर बच्चों कितना होगा, 120 का। तो अगर एक कोण न्यून कोण होगा तो दूसरा अधिक कोण होगा। तो हमने कहा कि अगर इन दोनों कोणों का योग 180 से कम है तो इसका अर्थ यह है कि अगर ये दोनों रेखाएँ समांतर होती तो ये भी 90 का होता, ये भी 90 का होता, तो 90 प्लस 90 180 होते। तो अब ये स्थिति आने के बाद अगर जिस साइड के कोणों का योग 180 से कम है तो रेखाएँ उस दिशा में ही मिलेंगी। अगर आगे चले जाओगे आप तो अगर इसे सीधी ले जा रहे हो, झुकती भी आ रही है इस कोण से, तो आप ये देख रहे हो कि ये कोण आ रहा है, ये कोण जा रहा है इस तरीके से, तो ये कहीं ना कहीं एक दूसरे को मिलेंगी। अगर ये आप कहो जी इधर मिल जाएँगे, इधर नहीं मिलेंगी। आप सड़कों पर भी देखते हो कि जहाँ तिराहा बनता है तो वहाँ दो सड़कें आके मिलती हैं, तो वहाँ से जब टी पॉइंट होता है इस तरीके से, तो वहाँ से वो जब सड़कें निकलती हैं तो जिस पॉइंट से मिली हैं उसके बाद उनके बीच का डिफरेंस बढ़ता चला जाता है, फिर आगे वो नहीं मिल पाती। तो हम ये कह रहे हैं कि जिधर कोणों का योग 180 से कम होगा उधर वे रेखाएँ मिलती हुई प्रतीत होंगी। अगर ये दोनों कोण अलग-अलग 90-90 डिग्री के हों तो बच्चों ये रेखाएँ कभी भी आपस में नहीं मिलेंगी, क्योंकि ये इस पर समांतर रेखा बन जाएगी, लंबवत है, ये इस पर लंबवत है, और दो लंब रेखाएँ कभी भी एक दूसरे को नहीं काटती। ये ध्यान रखें, क्योंकि ये समांतर रेखाएँ हैं और समांतर रेखाएँ कभी भी एक दूसरे को नहीं काटती। तो इस तरीके से कुछ बातें यूक्लिड जी ने बताई थी, तो इसलिए आप इन्हें रीडिंग कर लें और जो बातें हमने समझाई हैं इसको ध्यान रखते हुए चलें। इसमें अब कुछ क्वेश्चन देखते हैं। देखिए एक आकृति दी गई है आपको और इसमें कह रहा है कि ए सी और बी डी बराबर है, ए सी बराबर बी डी, तो सिद्ध कीजिए ए बी बराबर सी डी होगा। तो अब इस पार्ट को अगर हम देखें, ए बी सी और डी, देखो बच्चों, इसने लिखा कि ए सी बराबर बी डी, यानी कि यहां से यहां तक की डिस्टेंस और यहां से यहां तक का डिस्टेंस आपस में बराबर है। जब ये दोनों डिस्टेंस बराबर हैं तो अब ये कह रहा है कि ये जो बचा यहां से यहां तक ए बी, ये इस सी डी के बराबर होगा, ये बताना। तो यहां हम देख रहे हैं कि ये जो बी सी है, ये वाला डिस्टेंस, तो ये दोनों में कॉमन आ रहा है। तो हम इस ए सी को यहां से यहां तक जो ए सी था ये, इसके दो पार्ट देखते हैं, एक तो A B plus B C, A C के दो पार्ट हो गए A B plus B C, और बी डी यहां से स्टार्ट था बी से डी तक, तो इसके भी दो पार्ट हो गए B C plus C D. तो हम देख रहे हैं कि बी सी ऐसा पार्ट है जो दोनों में कॉमन है, तो ये बी सी पार्ट है ये दोनों में कॉमन है, तो जो कॉमन है वो कैंसिल हो जाता है। तो इसको हम क्या करेंगे, A B plus B C, इस बी सी को इधर ले आए, B C equal to C D, ये प्लस माइनस के बी सी आपस में कैंसिल हो जाते हैं, तो ये बन जाता है A B equal to C D. तो ये आपको सिद्ध करना था। देखो सिंपल क्वेश्चन है, केवल भाषा का ध्यान रखना है कि भाई इसे क्या क्या रहा है कि ए से सी तक का डिस्टेंस, अगर हम जनरली ऐसा मान लें कि A C equal to B D, हमने मान लिया बच्चों ये फाइव सेंटीमीटर है, कि यहाँ से यहाँ तक पाँच और यहाँ से यहाँ तक पाँच, और ए बी और सी डी ये आपका थ्री सेंटीमीटर है। तो आप ये देखोगे कि ए सी माइनस बी सी, अब ये जो बी सी था, अब आप कहोगे जी इसमें तो पता नहीं चला कि बी सी क्या होगा, तो आप यहाँ भी देख सकते हो, ये हमें सिद्ध करना है, ये तीन लाना है मान लीजिए, और हम कहते हैं कि इसमें जो बी सी है वो दो सेंटीमीटर है, तो तब ये तीन आ जाएगा। कैसे, ए सी माइनस बी सी, तो पाँच माइनस दो बराबर तीन, और B D minus B C, तो आप ये देख रहे हैं इसके अंदर कि हमने दोनों में से बी सी घटा दिया, जो बी सी दे रखा था, इतना तो आपको दिया हुआ है, ये सिद्ध करना था। तो जब आपने देखा कि ए सी में से हमने बी सी घटा दिया, तो ए सी माइनस बी सी ये तो बच गया ए बी, और बी डी में से बी सी घटा दिया, ये बच गया आपका सी डी। तो आपने देखा कि ए बी और सी डी दोनों बराबर हैं और दोनों के मान तीन सेंटीमीटर है। तो इस तरीके से इकाई अंक में भी क्वेश्चन दे दिया जाता है कि यूनिट मीटर में सेंटीमीटर में दी जाए और डिजिट दे दी जाती है। तो इस तरीके से हम यूक्लिड की ज्योमेट्री में कुछ क्वेश्चन मिल जाते हैं, छोटे छोटे क्वेश्चन एग्जाम में। तो इसको आपको इनकी जो अभिधारणाएं हैं, जो हमने बिंदु, समतल और रेखा के बारे में बताया, इस तरीके से छोटे छोटे क्वेश्चंस में परिभाषा पूछ लें, या आपसे पूछ लें कि भाई एक कागज़ दिया गया है उसमें कितने तल हैं, तो आप देखते हैं उसके सरफेस में उसकी जो विमाएँ हैं वो केवल दो हैं, क्योंकि कागज़ का एक समतल है, एक प्लेन है, उसकी दो विमाएँ, एक उसकी लंबाई है, दूसरी उसकी चौड़ाई है। तो आकृति बनी हुई है लंबाई और चौड़ाई के बीच में। इस तरीके से कागज़ आप देख रहे हैं, पेपर देख रहे हैं, तो ये लंबाई होगी, ये इसकी चौड़ाई होगी। तो दो विमाओं के बीच में ये कागज़ जो है जो समतल आकृति में है निश्चित किया जाता है। तो इस तरह की जो छोटी छोटी बातें हैं उसे आप रीडिंग कर लें। इस चैप्टर में इतना ही है। हैप्पी लर्निंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।